नमस्कार, मैं कुणाल आप सभी का संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। इसरो ने एक बार फिर मंगल की तरफ जाने की तैयारियां शुरू कर दी हैं और यह तैयारियां उसने मंगलयान 1 के 10 वर्षों के बाद शुरू की है। मंगलयान का पहला मिशन वर्ष 2013 में लॉन्च किया गया था, जो 2014 में ग्रह पर पहुंचा था। चलिए आइए बात करते हैं अब आज मंगलयान 2.0 की और देखते हैं कि इस मिशन में क्या-क्या खास है। तो अभी फिलहाल जो तैयारियां हैं इसरो ने जोर शोर पे शुरू कर दी है। इस मिशन की खास बात यह है कि इसको लॉन्च किया जाएगा वर्ष 2024 में, तो अभी इसे हम लोग को इसमें जुड़ना पड़ रहा है। वर्ष 2024 में इसको लॉन्च किया जाएगा। इसकी एक खास बात यह है कि मंगलयान जो पहला मिशन था यह मुख्य रूप से एक ऑर्बिटर मिशन था, यानी कि हमने सिर्फ और सिर्फ इसमें एक ऑर्बिटर ही भेजा था। इसके अलावा इसमें कुछ और नहीं था, जो उस समय मंगल ग्रह के क्षेत्र पर पहुंच पर उसकी परिक्रमा उसने की थी। सिर्फ और सिर्फ परिक्रमा करने के अलावा उसने कुछ और काम नहीं किया था और परिक्रमा करते हुए उसने वहाँ से हमें महत्वपूर्ण जानकारियाँ पहुँचाई थी। लेकिन अब जो यह मंगलयान 2.0 है, इसकी खास बात यह है कि इसके अंदर हम लोग एक लैंडर और रोवर भी शामिल करने वाले हैं, जो अब मंगल ग्रह की सतह पर उतरकर हमें वहां से तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां पहुंचाने का कार्य करेगा। तो अभी बीते दिनों हम लोगों ने चंद्रयान की सफलता प्राप्त की थी, अब हम लोग बढ़ रहे हैं मंगल ग्रह की तरफ। और एक खास बात यह है कि हमारा जो मंगलयान 1 था वह विश्व का पहला ऐसा मिशन था मंगल ग्रह के लिए जहां हम पहले ही प्रयास में उसके ऑर्बिट में पहुंचने में सफल रहे थे और साथ ही इस जगह पर भारत उसके ऑर्बिट में पहुंचने वाला विश्व का चौथा देश बन गया था। जो हम लोग का मंगलयान 2 है वह इस मामले में खास है कि उसके अंदर हम लोग अब 4 पेलोड भेजेंगे और यह 4 पेलोड वहां मंगल ग्रह की सतह पर पहुंचकर वहां से हमें महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करेंगे। तो कौन-कौन से रहेंगे यह पेलोड? तो देखिए, पहला पेलोड जो है उसका नाम है मोडेक्स, यानी कि मार्स ऑर्बिट डस्ट एक्सपीरियंस। इसका मुख्य जो उद्देश्य वह यह है कि यह वहां जाकर हमें मंगल ग्रह की उत्पत्ति से संबंधित जानकारियां प्रदान करेगा, साथ साथ हमें बताएगा कि इसकी ऊंचाई किस प्रकार की है और कितनी है, साथ साथ यहाँ पर किस प्रकार से भौगोलिक वितरण है और यहाँ प्रवाह किस प्रकार से रहता है, इन सभी बातों को समझने में मदद करेगा। वहीं इसका जो दूसरा पेलोड है उसका नाम है रेडियो ऑक्यूलेशन। यह वहां पहुंचने के बाद हमें इलेक्ट्रॉन घनत्व प्रोफाइल को मापने में मदद करेगा। इसके साथ साथ ही मंगल ग्रह के वातावरण को समझने में हमें महत्वपूर्ण जानकारियां प्रदान करेगा। इसका जो तीसरा पेलोड है उसका नाम है एनर्जेटिक आयन स्पेक्ट्रोमीटर। यहाँ ये पहुंचने के बाद हमें सौर ऊर्जा कणों की जानकारी प्रदान करेगा, साथ साथ सुपर थर्मल सौर पावर कणों को समझने में मदद करेगा। वहीं इसका जो चौथा पेलोड है उसका नाम है लिपिक्स, यानी कि Langmuir probe and electric field experiments. इसका मुख्य उद्देश्य है हमें वहां पर पहुंचने के बाद में इलेक्ट्रॉन संख्या घनत्व की सूचनाएं प्रदान करना, इलेक्ट्रॉन तापमान से संबंधित जानकारियां प्रदान करना और साथ साथ में विद्युत क्षेत्र तरंगों का मापन करने में हमें सहायता करना। तो ये जो चारों ही अलग अलग पेलोड हैं, इन चारों पेलोड के जो कार्य हैं वही इस पूरे मिशन के उद्देश्य हैं। तो आपको इस प्रकार से ही एग्जाम में परिभाषित करने हैं। क्लियर है बात? थोड़ी सी बात हम लोग मंगलयान मिशन 1 की कर लेते हैं। तो मैंने आपको पहले बताया था वर्ष 2013 में इसको लॉन्च किया गया था, 5 नवंबर की डेट को इसको लॉन्च किया गया था पी एस एल वी सी पच्चीस के माध्यम से। और यह जो यान था यह 24 सितंबर 2014 को अपने पहले ही प्रयास में मंगल ग्रह की कक्षा में पहुंच गया था। हालांकि इसकी जो लागत थी बहुत कम थी, 450 करोड़ रुपए थी। आप लोगों ने देखा होगा कि मिशन मंगल मूवी में भी इसी को ही पूरी तरह से स्पष्ट किया गया है। हालांकि उस समय इसमें 5 पेलोड भेजे गए थे, जिसका मुख्य उद्देश्य हमें मंगल ग्रह की सतह की विशेषताओं को बताना, आकृति विज्ञान को समझने में मदद करना, खनिज विज्ञान को समझने में मदद करना और मंगल ग्रह के वातावरण का अध्ययन करने में मदद करना था। तो इन सभी उद्देश्यों से इसको लॉन्च किया गया था, जहां हमें महत्वपूर्ण उपलब्धियां प्राप्त हुई थी। क्लियर है बात? तो अभी फिलहाल आगे देखेंगे कि मंगलयान 2.0 में क्या-क्या खास रहने वाला है 2024 में जब इसको लॉन्च किया जाएगा। जब जब चर्चाओं में आएगा हम इसको डिस्कस करते रहेंगे। हालांकि इस खंड से आपके लिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न अभी भी लाया गया है जो आपकी स्क्रीन पर है, तो इसका आंसर आप लोग को मुझे कॉमेंट कर देना है। क्लियर है बात सभी लोग को? तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को यह वीडियो पसंद आया होगा और आपको महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिली होगी। फिर अगले वीडियो में जल्द मिलते हैं, कुछ नई बातों को जानेंगे, समझेंगे और ऐसे ही आगे बढ़ते रहेंगे। हालांकि आप लोग चाह रहे होंगे कि मैं इस प्रश्न का आपको उत्तर बता दूं, तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर आप लोग की स्क्रीन पर है। ठीक है, तो मुझे बताइए कितने लोगों ने सही अनुमान लगाया था, और थैंक यू सो मच।